क्वेश्चन नंबर वन, संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन द्वारा किस वर्ष को रिकॉर्ड पर सबसे खराब वर्ष घोषित किया गया है? ऑप्शन वन 2018, ऑप्शन टू 2019, ऑप्शन थ्री 2020, ऑप्शन फोर इनमें से कोई नहीं। और सही जवाब है ऑप्शन थ्री 2020। नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल करंट अफेयर्स टुडे में आपका स्वागत है। आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो कृपया लाइक बटन पर क्लिक करें और शेयर करें और हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स 2021 तीसरा भाग। क्वेश्चन नंबर टू, आरबीआई द्वारा मौद्रिक नीति समिति एमपीसी दिसंबर 2020 की बैठक के संदर्भ में सीमांत स्थायी सुविधा दर एमएसएफ रेट क्या है? ऑप्शन वन चार पॉइंट शून्य शून्य प्रतिशत, ऑप्शन टू तीन पॉइंट तीन पाँच प्रतिशत, ऑप्शन थ्री चार पॉइंट दो पाँच प्रतिशत, ऑप्शन फोर चार पॉइंट तीन शून्य प्रतिशत। और सही जवाब है ऑप्शन थ्री चार पॉइंट दो पाँच प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत का इक्कीसवीं अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया? Option one Mumbai, option two Pune, option three Goa, option four Varanasi. और सही जवाब है option three Goa. Question number four, Australian Open 2021 में महिला एकल टाइटल वुमेन्स सिंगल्स टाइटल किसने जीता? Option one Serena Williams, option two Naomi Osaka, option three Venus Williams, option four Sania Mirza. और सही जवाब है option two Naomi Osaka.
क्वेश्चन नंबर फाइव, उस अंग्रेजी अभिनेता का नाम बताइए जो स्टार वॉर्स फिल्मों में डार्थ वाडर की भूमिका निभाने के लिए जाना जाता है, जिनका दिसंबर 2020 में निधन हो गया। Option one Sean Connery, option two David Prove, option three Christopher Reeve, option four Bob Marley. और सही जवाब है option two David Prove. Question number six, global climate risk index 2021 में भारत की रैंक क्या है? ऑप्शन वन पाँच, ऑप्शन टू सात, ऑप्शन थ्री पंद्रह, ऑप्शन फोर अस्सी। और सही जवाब है ऑप्शन टू सात। क्वेश्चन नंबर सेवन, एक फरवरी 2021 को किस देश में सैन्य तख्ता पलट मिलिट्री कूप हुआ? Option one Namibia, option two Brazil, option three Myanmar, option four Nepal. और सही जवाब है option three Myanmar. Question number eight, ISO नौ हज़ार एक दो हज़ार पंद्रह गुणवत्ता प्रबंधन मानक प्रमाण पत्र प्राप्त करने के लिए भारत के पहले प्राणी उद्यान जोलॉजिकल पार्क का नाम बताइए। ऑप्शन वन अन्ना प्राणी उद्यान चेन्नई, ऑप्शन टू नेहरू प्राणी उद्यान हैदराबाद, ऑप्शन थ्री जवाहरलाल नेहरू उद्यान बोकारो, ऑप्शन फोर श्री वेंकटेश्वर प्राणी उद्यान तिरुपति। और सही जवाब है ऑप्शन दो नेहरू प्राणी उद्यान हैदराबाद। क्वेश्चन नंबर नाइन, गुजरात में सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? ऑप्शन वन प्रधानमंत्री Narendra Modi, option two Mukesh Ambani, option three Amitabh Bachchan, option four Ratan Tata. और सही जवाब है ऑप्शन वन प्रधानमंत्री Narendra Modi.
क्वेश्चन नंबर टेन, किस देश की सरकार ने विश्व के पहले ऊर्जा द्वीप के निर्माण के लिए एक परियोजना को मंजूरी दी है? Option one Denmark, option two Finland, option three रूस, ऑप्शन फोर चीन। और सही जवाब है option one Denmark. Question number eleven, December 2020 में कृषि मंत्रालय के अनुसार कौन सा केंद्र शासित प्रदेश भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है जो 100% जैविक है? Option one Puducherry, option two Lakshadweep, option three Andaman और निकोबार द्वीप, ऑप्शन फोर जम्मू और कश्मीर। और सही जवाब है option two Lakshadweep. Question number twelve, January 2021 में डीसीजीआई ने औपचारिक रूप से कोरोना वायरस बीमारी के खिलाफ भारत बायोटेक वैक्सीन के लिए अंतिम मंजूरी की घोषणा की है। उस टीके का नाम क्या है? Option one Covaxin, option two Covishield, option three Pneumosil, option four इनमें से कोई नहीं। और सही जवाब है option one Covaxin. Question number thirteen, किस देश ने 2030 तक दुनिया का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा संयंत्र बनाने की योजना को मंजूरी दी है? ऑप्शन वन रूस, ऑप्शन टू चीन, ऑप्शन थ्री जापान, ऑप्शन फोर दक्षिण कोरिया। और सही जवाब है ऑप्शन फोर दक्षिण कोरिया। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, उस भारतीय अमेरिकी का नाम बताइए जिसे स्पेस एक्स क्रू तीन मिशन के कमांडर के रूप में अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन के लिए चुना गया।
Option one Ramesh Chatterjee, option two Rajachari, option three Prashant Kumar, option four K Manjula. और सही जवाब है option two Rajachari. Question number fifteen, जनवरी 2021 में डीसीजीआई ने औपचारिक रूप से कोरोना वायरस बीमारी के खिलाफ ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका वैक्सीन के लिए अंतिम मंजूरी की घोषणा की है। उस टीके का नाम क्या है? Option one Covaxin, option two Covishield, option three Pneumosil, option four इनमें से कोई नहीं। और सही जवाब है ऑप्शन टू कोविशील्ड। तो दोस्तों, ये है आज का वीडियो हमारे करंट अफेयर्स टुडे चैनल का। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें। यदि आप हमारे चैनल के नए वीडियोस का अपडेट चाहते हैं तो कृपया घंटी बटन पर क्लिक करें और हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।